नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Study Cloud चैनल पे। इस वीडियो में हम देख रहे हैं जो भी विगत परीक्षाएं हुई हैं बीपीएससी की, उसमें जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उनका रिवाइज करेंगे। तो चलिए रिवीजन शुरू करते हैं उनका, जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उनका। तो इसमें जो बीपीएससी प्री में क्वेश्चंस आए, बीपीएससी एसओ में आए, ऑडिटर में आए, सीडीपीओ में आए, सारे प्रश्नों को शामिल किया गया है और इनको चैप्टर वाइज हम देखते हैं। शुरू करते हैं वीडियो को। इतिहास से शुरू करते हैं, भारतीय इतिहास, प्रागैतिहासिक काल। पहला प्रश्न है हमारा, प्राचीन पुरातात्विक स्थल कालीबंगन किस राज्य में है? कालीबंगा या कालीबंगन यह है राजस्थान राज्य में। कालीबंगा प्राचीन पुरातात्विक स्थल राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है। सर्वप्रथम उन्नीस सौ इक्यावन बावन में अमलानंद घोष ने इसकी खोज की। इस स्थल का उत्खनन कार्य उन्नीस सौ उनसठ साठ में बीबी लाल एवं बालकृष्ण थोपर ने प्रारंभ किया। यहाँ से यज्ञ वेदी एवं जुते हुए खेत के साक्ष्य मिलते हैं। प्रथम मानव जीवाश्म भारत की किस नदी घाटी से प्राप्त हुआ? नर्मदा नदी घाटी से। यह आया था छियासठवीं बीपीएससी में। भारत का प्रथम मानव जीवाश्म नर्मदा घाटी से प्राप्त हुआ। उन्नीस सौ बेरासी में अरुण सोनकिया ने होशंगाबाद जिले के नर्मदा घाटी के हथनोरा स्थल से मानव कपाल तथा हाथियों का जीवाश्म प्राप्त किया। हथनोरा से प्राप्त जीवाश्म भारत में प्राप्त प्रथम मानव जीवाश्म है। तीसरा प्रश्न है, भारत की प्राचीनतम संस्कृति कौन सी है? भारत की प्राचीनतम संस्कृति है पूरा पाषाणिक काल। पूरा पाषाण काल आधुनिक काल से ढाई लाख ईसा पूर्व से दस हजार ईसा पूर्व तक का माना जाता है। यह हैंड एक्स, क्लीवर और स्क्रैपर आदि विशिष्ट उपकरणों पर आधारित संस्कृति थी। मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। नवपाषाण युग में मेहरगढ़ में कृषि के साक्ष्य मिले हैं। नवपाषाण युगीन स्थल मेहरगढ़ और बुर्जहोम है। भारत की प्राचीनतम संस्कृति पूरा पाषाणिक संस्कृति का माना जाता है। नेक्स्ट है, भारत में विश्वविख्यात शैल चित्रकला स्थल कहाँ स्थित है? ये ये भीमबेटका की गुफाएं भीमबेटका में स्थित है। भारत में विश्वविख्यात शैल चित्रकला स्थल भीमबेटका में स्थित है। यहाँ यह भारत के मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित एक पूरा पाषाणिक आवासीय पुरा स्थल है। यह आदि मानव द्वारा बनाए गए शैल चित्रों और शैलाश्रयों के लिए प्रसिद्ध है। ये चित्र भारतीय उपमहाद्वीप में मानव जीवन के प्राचीनतम चिन्ह है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण भोपाल मंडल ने अगस्त 1990 में राष्ट्रीय महत्व का स्थल घोषित किया। इसके बाद जुलाई 2003 में यूनेस्को ने इसे विश्व धरोहर स्थल घोषित किया। इस स्थल की खोज उन्नीस सौ सत्तावन अंठावन में वी एस वाकणकर द्वारा की गई। प्रथम मनके के निर्माण का प्रमाण किस स्थल से प्राप्त होता है? पाटने से। महाराष्ट्र के पाटने या पाटने, मेहताखेड़ी राजस्थान के चंदेशाल, मध्य प्रदेश के रामनगर आदि से प्राप्त शुतुरमुर्ग के अंडों पर की गई चित्रकारी से इसकी पुष्टि होती है। शुतुरमुर्ग के अंडों पर की गई चित्रकारी सर्वप्रथम 1860 में यूपी के बांदा जिले में मिली, परंतु प्राचीनतम मानव निर्मित चित्रांकन पाटने से प्राप्त हुआ है। इसका केंद्र पाटने एवं भीमबेटका दोनों था, परंतु सर्वप्रथम मणके का निर्माण पाटने में हुई। चिरांद पुरा स्थल पर किस प्राचीनतम संस्कृति के अवशेष मिले हैं?
वहाँ मिले हैं नवपाषाणिक संस्कृति के अवशेष। बिहार के सारण जिले में चिरांद नामक नाम ग्राम नामक एक छोटी बस्ती के निकट नवपाषाणिक अवशेष प्राप्त हुए। यह उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में प्रोफेसर बी के सिन्हा द्वारा इस स्थल का उत्खनन करवाया गया। उत्खनन में पांच प्रकार की संस्कृतियों के अवशेष मिले। यहाँ मानव घास फूस के घरों में रहते थे। चावल की खेती के भी प्रमाण यहाँ मिले। नवपाषाण काल में ही कृषि कर्म का प्रादुर्भाव हुआ। जिस काल में कृषि कर्म का प्रादुर्भाव हुआ वह कौन सा काल कहलाता है? नवपाषाण काल। दमदमा पुरा स्थल किस प्रदेश में स्थित है? दमदमा पुरा स्थल है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में स्थित महदहापुरा स्थल से पाँच किलोमीटर उत्तर पश्चिम की ओर दमदमा, जिसे पट्टी तहसील कहते हैं, ये पूरा स्थल है। उन्नीस सौ बिरासी से सतासी ईस्वी तक यहाँ उत्खनन कार्य हुआ। यहाँ से ब्लेड, फलक, ब्यूरिन यानी तक्षणी आदि बहुत से लघु पाषाण उपकरण प्राप्त हुए। यहाँ से हड्डी तथा सिंह के उपकरण एवं आभूषण भी मिले हैं। इनके साथ इकतालीस मानव समाधान तथा कुछ गर्त चूल्हे भी प्रकाश में आए हैं। विभिन्न पशुओं जैसे भेड़, बकरी, गाय, बैल, भैंस, हाथी, गैंडा, सुअर आदि की हड्डियां प्राप्त हुई है। कुछ पक्षियों, मछलियों, कछुए आदि की हड्डियां भी मिली हैं। भारत में पशुपालन एवं कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं कहाँ से? मेहरगढ़ से। भारत में पशुपालन एवं कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य मेहरगढ़ से प्राप्त हुए। वर्तमान में मेहरगढ़ बलूचिस्तान में बलूचिस्तान में ये बोलन नदी के किनारे स्थित है। यह एक नवपाषाणिक स्थल है। यहाँ से सात हजार ईसा पूर्व पशुपालन व खेती के साक्ष्य प्राप्त हुए। इस स्थल पर गेहूं, जौ तथा खजूर की खेती होती थी तथा भेड़, बकरियां तथा मवेशी पाले जाते थे। कालांतर में यहाँ हड़प्पा के शहरीकरण के पूर्ववर्ती काल में मेहरगढ़ के निवासियों ने एक उपनगर बसाया था। निम्नलिखित में से किसको कैल्कोलिथिक युग भी कहा जाता है? ताम्रपाषाण युग को, कॉपर एज को कहा जाता है कैल्कोलिथिक युग। जिस काल में मनुष्य ने पत्थर और तांबे के औजारों का साथ साथ प्रयोग किया उस काल को ताम्रपाषाणिक काल कहते हैं। इसे कैल्कोलिथिक युग भी कहा जाता है। सर्वप्रथम जो धातु औजारों के रूप में प्रयुक्त हुई थी वह थी तांबा। भारत में ताम्रपाषाण अवस्था के मुख्य क्षेत्र दक्षिण पूर्वी राजस्थान, मध्य प्रदेश के पश्चिमी भाग, पश्चिमी महाराष्ट्र तथा दक्षिण पूर्वी भारत में है। सर्वप्रथम चित्रित मृदभांडों के अवशेष ताम्रपाषाणिक काल में ही मिलते हैं। इसी काल के लोगों ने सर्वप्रथम भारतीय प्रायद्वीप में बड़े बड़े गांवों की स्थापना की। नेक्स्ट टॉपिक है सैंधव सभ्यता। इस समय मोहनजोदड़ो किस देश में है? मोहनजोदड़ो किस देश में है अभी हाल में? पाकिस्तान में आता है। मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के दाहिने तट पर स्थित है। मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ है मृतकों का टीला। इसकी खोज 1922 में राखलदास बनर्जी ने जॉन मार्शल के निर्देशन में किया। इस स्थल को विश्व का सबसे पुराना नियोजित और उत्कृष्ट शहर होने की मान्यता प्राप्त है।
निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही है? हड़प्पा का उत्खनन 1921 में किया गया था, सही है। वर्तमान में हड़प्पा पाकिस्तान में है, ये भी सही है। हड़प्पा व्यास नदी के किनारे है, ये गलत है। हड़प्पा व्यास नदी के किनारे नहीं है, हड़प्पा रावी नदी के किनारे है। हड़प्पा के उत्खननकर्ता आर डी बनर्जी थे, राखलदास बनर्जी, ये भी गलत है। दयाराम साहनी के नेतृत्व में हड़प्पा का उत्खनन हुआ था। तो स्टेटमेंट जो है पहला और दूसरा केवल सही है। सन 1921 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक सर जॉन मार्शल के निर्देशन में राय बहादुर दयाराम साहनी ने सर्वप्रथम हड़प्पा शहर स्थल का उत्खनन कराया। यह स्थल पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में स्थित मांटगोमरी जिले में रावी नदी के बाएं तट पर अवस्थित है, जबकि राखलदास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो स्थल के उत्खनन का कार्य वर्ष 1922 में कराया। महाराष्ट्र के दैमाबाद में हड़प्पा काल के छत्र वाला ताम्र रथ मिला, मिला है। प्राक सैंधव काल के किस पुरास्थल से हल द्वारा जुताई के प्रमाण प्राप्त हुए? ये कालीबंगा से प्राप्त हुए। कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में घग्गर नदी के बाएं किनारे पर स्थित यह सैंधव सभ्यता का महत्वपूर्ण स्थल है। उन्नीस सौ बावन ईस्वी में अमलानंद घोष के निर्देशन में व्यापक पैमाने पर खुदाई की गई। यहाँ से प्राप्त प्राक सैंधव काल की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि एक जुते हुए खेत की प्राप्ति है। इसमें आड़ी तिरछी जुताई की गई है। निम्न में से किस हड़प्पन नगर में जुते हुए खेतों के निशान मिले हैं? ये मिले हैं कालीबंगा से या कालीबंगन से। हड़प्पिया संस्कृति के उपकरण किस धातु से निर्मित थे? ये तांबा या कांसा। हड़प्पीय संस्कृति सैंधव संस्कृति के उपकरण ताम्र या कांसा से प्राप्त हुए हैं। मोहनजोदड़ो से तांबे के दो उपकरण प्राप्त हुए। आईआईटी खड़गपुर के अध्ययन दल की रिपोर्ट के अनुसार लगातार कितने वर्षों तक न के बराबर वर्षा का होना सिंधु घाटी सभ्यता का पतन का कारण रहा था? लगातार 900 वर्षों तक। आईआईटी खड़गपुर के वैज्ञानिकों ने लगभग 4350 साल पहले सिंधु घाटी सभ्यता के खत्म होने की वजह बने सूखे की अवधि का पता लगाया। वैज्ञानिकों ने उस थ्योरी को भी गलत साबित कर दिया जिसमें सूखे के 200 साल में खत्म हो जाने की बात कही गई थी। आईआईटी खड़गपुर के भूगर्भ शास्त्र और भौगोलिक विभाग के शोधकर्ताओं ने पिछले लगभग 5000 साल के दौरान मानसून के पैटर्न का अध्ययन किया और पाया कि लगभग 900 साल तक उत्तर पश्चिम हिमालय में बारिश न के बराबर हुई। इस कारण सिंधु और इनकी सहायक नदियां जो बारिश से साल भर भरी रहती थीं, सूख गई। इन नदियों के किनारे रहने वाले सिंधु सभ्यता के निवासी नदियों में पानी खत्म होने से पूर्व और दक्षिण की ओर गंगा यमुना घाटी की ओर चले गए, जहां बारिश बेहतर होती थी। सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? पक्की ईंटों से बनी इमारत। सिंधु घाटी सभ्यता भारतीय संस्कृति के ऐतिहासिक विरासत का प्रारंभिक बिंदु है। इस सभ्यता को प्रथम नगरीय क्रांति भी कहा जाता है क्योंकि भारत में पहली बार नगरों का उदय इसी सभ्यता के समय हुआ। सिंधु सभ्यता के नगर जाल की तरह व्यवस्थित होते थे तथा सड़कें एक दूसरे को प्रायः समकोण पर काटती थी। सामान्यतः भवन निर्माण में पकी हुई ईंटों का प्रयोग किया जाता था। यद्यपि सिंधु सभ्यता के किसी भी पुरास्थल से मंदिर के साक्ष्य नहीं मिले हैं, किंतु सूर्य पूजा, अग्नि पूजा, मातृदेवी की उपासना के साक्ष्य अवश्य प्राप्त हुए हैं। सिंधु सभ्यता से प्राप्त मुहरे, मनके और मृदभांड व लघु कलाएं उनके सौंदर्य बोध को इंगित करते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रकृति कैसी थी? नगरीय प्रकृति थी। निम्न में से किस हड़प्पाकालीन स्थल से हल का टेराकोटा प्राप्त हुआ? हल का टेराकोटा बनावली से प्राप्त हुआ। बनावली हरियाणा के हिसार जिले में है। यहाँ से दो सांस्कृतिक अवस्थाओं के अवशेष मिले हैं, हड़प्पा पूर्व एवं हड़प्पा कालीन। इस स्थल की खुदाई उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में रविंद्र सिंह बिष्ट के नेतृत्व में की गई। यहाँ दुर्ग तथा निचला नगर अलग अलग न होकर एक ही प्राचीर से घिरे थे। यहाँ से मिट्टी के बर्तन, गोलियां, मनके, तांबे के वर्णाग्र, हल की आकृति के खिलौने आदि मिले हैं। निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं थे? वी ए स्मिथ नहीं थे, आर डी बनर्जी थे, के एन दीक्षित थे, एम एस वत्स भी थे। R D Banerjee, K N Dikshit तथा एम एस वत्स हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित थे, जबकि वी ए स्मिथ विश्व इतिहासकार थे, जिन्होंने भारत के इतिहास से संबंधित कई पुस्तकों की रचना की, जिनमें the Oxford history of India, art of India, the early history of India प्रमुख पुस्तक हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? लोथल बंदरगाह था हड़प्पाकालीन। लोथल हड़प्पा सभ्यता का बंदरगाह नगर था। यहाँ के उत्खनन से बंदरगाह के होने के प्रमाण मिले। लोथल नामक पुरास्थल गुजरात के अहमदाबाद जिले में भोगवा नामक नदी के किनारे पर सरगवाला गांव से दो किलोमीटर उत्तर में स्थित है। इसकी खोज एस आर राव ने उन्नीस सौ चौवन में की। इस स्थल के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य तथा मिली वस्तुएं निम्न हैं। नाव के आकार के दो मोहरे तथा बंदरगाह, लकड़ी का अन्नागार, बैल, कुत्ता, खरगोश तथा चिड़िया की तांबे की मूर्तियां तथा मोहरें, युगल समाधान की प्राप्ति जिसमें सिर पूर्व में तथा पैर पश्चिम में है और वे करवट लिए हुए लेटे हैं, मनके बनाने वाले शिल्पियों के दुकानें, उत्तरावस्था की एक अग्निवेदी, अन्न पीसने की चक्की। सिंधु सभ्यता के से संबंधित पुरातात्विक स्थल लोथल। लोथल किस नदी के निकट स्थित है? भोगवा नदी के निकट स्थित है। हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है। कहाँ से? धौलावीरा में। धौलावीरा स्थल की खुदाई से एक विशाल सैंधवकालीन नगर के अवशेष और एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है। लोथल गुजरात के अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के किनारे स्थित है। यहाँ गोदीबाड़ा यानी बंदरगाह के अतिरिक्त मृदभांड, तीन युग्मित समाधियां के उदाहरण मिले हैं। कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में घग्गर नदी के तट पर स्थित है। यहाँ से काले रंग की चूड़ियाँ, हवन कुंड तथा जुते हुए खेत के प्रमाण मिले हैं। आलमगीरपुर पश्चिमी उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में यमुना की सहायक हिंडन नदी के तट पर स्थित है। यह हड़प्पा संस्कृति का पूर्वी स्थल है। यहाँ से मनके तथा मिट्टी के बर्तन मिले। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग होता था? लाल रंग का।
हड़प्पा से प्राप्त मिट्टी के बर्तन सामान्यतः लाल रंग के हैं। हड़प्पा का पूरा स्थल पाकिस्तान के मांटगोमरी जिले में रावी नदी के बाएं तट पर स्थित है। हड़प्पा के ध्वंसावशेषों के विषय में सन 1826 में चार्ल्स मेसन ने सर्वप्रथम उल्लेख किया। सन 1921 में दयाराम साहनी ने मार्शल के निर्देशन में यहाँ उत्खनन कराया। सिंधु सभ्यता निम्न में से किस युग के अंतर्गत आती है? आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आती है सिंधु सभ्यता। सिंधु सभ्यता को उसकी लिपि के न पढ़े जाने के कारण उसे आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत स्थान दिया गया है। तृतीय कांस्य काल की ताम्रपाषाणिक सभ्यता रेडियो कार्बन विश्लेषण के आधार पर 2500 ईसा पूर्व में विद्यमान मानी जाती है, किंतु यह सभ्यता अपने उत्कृष्ट काल में 2550 से 1900 ईसा पूर्व अर्थात 650 वर्ष तक रही थी। निम्न में से किस देश के साथ हड़प्पनों का व्यापारिक संबंध था? मेसोपोटामिया के साथ। सिंधु घाटी सभ्यता मुख्य रूप से एक शहरी संस्कृति थी जो आधिक्य कृषि उत्पादन तथा वाणिज्य व्यापार से जुड़ा हुआ था। हड़प्पा सभ्यता का दक्षिणी मेसोपोटामिया में सुमेर के साथ व्यापार व वाणिज्य संबंध था। सिंधु घाटी के लोग थे। सिंधु घाटी के लोग शाकाहारी और मांसाहारी दोनों थे। सिंधु सभ्यता के निवासी शाकाहारी और मांसाहारी दोनों थे। इनके भोज्य पदार्थ में गेहूं, जौ, मटर, तिल, सरसों, गाय, सुअर, बकरी, बकरी का मांस आदि प्रमुख रूप से खाए जाते थे। चहुंदड़ो हड़प्पा संस्कृति से संबंधित एक स्थल है जो स्थित है कहाँ पे? सिंध में। चहुंदड़ो सिंध में है। चहुंदड़ो वर्तमान में पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। यह सिंधु नदी के बाएं तट पे है। इसका उत्खनन 1935 में अर्नेस्ट मैके ने किया। यहाँ से प्रमुख रूप में मनके बनाने का कारखाना, कांस्य गाड़ी, वक्राकार ईंट, लिपस्टिक, बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। अब देखते हैं वैदिक सभ्यता से जुड़े प्रश्न। वेदों में प्राचीनतम वेद कौन सा है? ऋग्वेद। हिंदू धर्म में स्थापित चारों वेदों में ऋग्वेद सबसे पुराना है। इसकी रचना का काल 1500 से 1000 ईसा पूर्व का माना जाता है। ऋग्वेद में दस मंडल विभाजित हैं। गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद के तीसरे मंडल में आता है। इसके रचनाकार हैं विश्वामित्र। पुरुषार्थ कितने हैं? पुरुषार्थ चार हैं। हिंदू धर्म में चार पुरुषार्थों अर्थात पुरुषार्थ चतुष्टयम की मान्यता प्राप्त है। ये चार पुरुषार्थ है धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। हिंदू धर्म में मनुष्य के जीवन को आध्यात्मिक, भौतिक और नैतिक रूप से उन्नति करने हेतु पुरुषार्थ की आवश्यकता पर बल दिया गया। प्राचीनतम वेद कौन सा है? ऋग्वेद। सबसे प्राचीनतम वेद है ऋग्वेद। ऋग्वेद को प्राचीनतम वेद माना जाता है। इसमें कुल दस मंडल, एक हजार अट्ठाईस सूक्त एवं दस हजार पाँच सौ बावन ऋचाएं या मंत्र हैं। ऋग्वेद का तीसरा मंडल सूर्य देवता को समर्पित है। इसी में गायत्री मंत्र का उल्लेख किया गया है। नौवें मंडल में सोम का उल्लेख मिलता है। ऋग्वेद के दो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, ऐतरेय तथा कौशितकी। ऋग्वेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाले ऋषि को होत्री या होता कहा जाता है। गायत्री मंत्र किस पुस्तक में मिलता है? ऋग्वेद से प्राप्त है गायत्री मंत्र। ऋग्वेद में यज्ञ हेतु कितने प्रकार के पुरोहितों यानी ऋत्विज का वर्णन मिलता है? सात प्रकार के पुरोहितों का।
ऋग्वेद में यज्ञ हेतु सात प्रकार के पुरोहितों का वर्णन है। अधर्वर्यु, होता, ब्रह्मा, आग्नेय, पोता, नेंटा, प्रशास्ता। वेद कितने प्रकार के हैं? वेद चार हैं। वेदों की संख्या चार है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ऋग्वेद में होत्री वर्ग के पुरोहित यज्ञ कुंड में अग्नि का आवाहन कर वेद मंत्रों द्वारा देवताओं की स्तुति करते थे। सामवेद उद्गाता शाम का गायन करते थे। यजुर्वेद अथर्वयु याज्ञिक कर्मकांड का वर्णन करता है। अथर्ववेद बद्ध जादू टोना मरण से संबंधित था। ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद इन तीनों वेदों को संयुक्त रूप से वेद त्रयी कहा जाता है। त्रयी का अभिप्राय क्या है? तीन वेद। कौन कौन से? ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद। अथर्ववेद इसमें नहीं आता है। निम्न में से कौन सी नदी सप्त सैंधव में समाविष्ट नहीं थी? साबरमती इसमें शामिल नहीं थी। सप्त सैंधव में इसमें शामिल कौन कौन सी नदी थी? ऋग्वैदिक काल के सप्त सैंधव नदियों में साबरमती नहीं थी। इस काल में नदियों की संख्या लगभग 25 बताई गई। ऋग्वैदिक काल के प्रमुख नदियां हैं सिंधु, सतलज, रावी, झेलम, चिनाब, व्यास तथा सरस्वती। प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध जो है परुष्णी यानी रावी नदी के तट पर लड़ा गया था। प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया था? परुष्णी नदी के तट पर। ऋग्वेद संहिता का नवा मंडल पूर्णतः किसको समर्पित है? सोम और इस पेय पर नामांकित देवता को। ऋग्वेद का संपूर्ण नौवां मंडल सोम देवता को समर्पित है। इस मंडल को सोम मंडल भी कहते हैं। विश्व का सबसे प्राचीन ग्रंथ ऋग्वेद है। इसमें दस मंडल, एक हजार अट्ठाईस सूक्त और दस हजार पाँच सौ बावन मंत्र हैं। इनका नौवां मंडल सोम संबंधी आठों मंडलों का सूक्तों का संग्रह है। बोगज कोई का महत्व इसलिए है, क्यों है? क्योंकि बोगज कोई वहाँ जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनमें वैदिक देवी एवं देवताओं का वर्णन मिलता है। एशिया माइनर में बोगज कोई नामक स्थान पर लगभग ईसा पूर्व चौदह सौ का संधि पत्र अभिलेख मिला है। इसमें इंद्र, मित्र, वरुण और नास्त्य आदि वैदिक देवताओं के नाम दिए गए हैं। किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उद्धत हुई है? धर्मशास्त्रों के समय में। धर्मशास्त्रों के समय में सूत्र काल में चार वर्णों ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एवं शूद्र, इसके अतिरिक्त समाज में अन्य अनेक जातियों यथा अम्बष्ट, उग्र, निषाद, मागध, वैदेहक, रथकार आदि का आविर्भाव अनुलोम एवं प्रतिलोम विवाहों के फलस्वरूप हो गया। पाणिनि ने दो प्रकार के शूद्रों का उल्लेख किया, निर्वसित एवं अनिर्वसित। इनमें पहले के शूद्र ही अस्पृश्य माने जाते थे। निम्न में से एक वेद धार्मिक अनुष्ठान से संबंधित है, कौन सा? धार्मिक अनुष्ठान से संबंधित है यजुर्वेद। यजुर्वेद एक कर्मकांडीय वेद है। इसमें विविध यज्ञों से संबंधित अनुष्ठान विधियों का उल्लेख है। यह गद्य व पद्य दोनों में रचित है। यह चालीस अध्यायों में विभाजित है, जिसमें केवल पचहत्तर स्वतंत्र मंत्र हैं। इसके पुरोहितों को अध्वर्यु कहा जाता है।
निम्न में से कौन वैदिक देवता नहीं था? कार्तिकेय नहीं थे। भारतीय ग्रंथ वेदों में वर्णित देवताओं को वैदिक देवता कहते हैं। इन देवताओं का मुख्य रूप से वर्णन हुआ है। वे हैं अग्नि, इंद्र, सोम, मित्र वरुण, सूर्य, अश्विन, ईश्वर, धावा पृथ्वी, रुद्र, संपत्ति, बृहस्पति आदि। जबकि पुराणों में दिव्य व्यक्तियों और प्राणियों का उल्लेख किया गया है। महापुराणों की संख्या कितनी है? महापुराण है अट्ठारह। महापुराणों की कुल संख्या अठारह है। अठारह पुराणों में अलग अलग देवी देवताओं को केंद्र मानकर पाप और पुण्य, धर्म और अधर्म, कर्म और अकर्म की गाथाएँ कही गई हैं। कुछ पुराणों में सृष्टि के आरंभ से अंत तक का विवरण किया गया है। इनमें हिंदू देवी देवताओं का और पौराणिक मिथकों का बहुत अच्छा वर्णन है। नेक्स्ट में हम लोग देखते हैं अगले वीडियो में बौद्ध, जैन, भागवत और शैव धर्म। Thanks for watching, keep supporting Study Cloud. Thank you.